एक सेकेंड में सारे फॉलोज अनफॉलो करना है आज हम बात करने वाले सभी फॉलोज आप जो गेन करते हो मैंने पहले वीडियो बना दिया कैसे फॉलोज गेन करने वह वाला वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरा प्लेलिस्ट है आज हम बात करने वाले सभी जो फॉलोज गेन करते हो मैंने इस वीडियो में ट्रिक दिया था ट्रिक देखना तो मैंने पहले ही बोल लिया आई बटन पर चेक कर लेना वीडियो सबसे पहले आपको क्या करने होते है बहुत सर पीपल्स को फॉलोज करने होते है जितने भी लोग सोच रहे हो इतने सारी following हो जाएगी उसके बाद unfollow करने में बहुत सारा time चला जाएगा इसलिए वीडियो बना रहा हूं आपके लिए बहुत ही काम करने वाले यह वीडियो तो इसलिए वेडियो का एंड तक देखना एक एप्लिकेशन के बारे में बताने वाला हूं इसलिए आप जो अच्छा लगे सोच के आप ठीक है तो आप लोगिन कर सकते हो लोगिन करने के बाद सिंपली आपका जो आईडी होगा ठीक है आईडी ओपन करने है ओपन करने के बाद आपको एक फॉलॉइंग का option मिलने वाला है option पर जैसे क्लिक करते हो simply एक साथ ठीक है क्यों नहीं है सिर्फ में आपको प्रमोशन और के आपको जो करना चाहते हो ठीक है फॉलॉइंग का ठीक है इसके लिए मैं बता रहा हूं एप्लिकेशन में मैनियुली करने करने जाओगे तो आपको बहुत टाइम लगने वाला है ठीक है यह application काम करते है ओटोमेंटिकली ठीक है आपको यह वर्क कर रहे हो फोन में वह आप application open करके रख दोगे जैसे कि आपके थाउजन फॉलॉइंग्स है ठीक है उस एप्लिकेशन पर आपका आईडी लॉग इन करने के बाद सिंप्ली इस option पर क्लिक कर देतो अनफॉलो वाले option पर option पर क्लिक करने के बाद क्या होता होगा directly unfollow होना स्टार्ट हो जाएगा ठीक है और जिस एनफॉलो हो जाता है zero unfalling फिर क्या होता है जो होता है जीरो हो जाएगा उसके बाद आपका काम खतम उसके बाद आपको security के लिए बता दे रहा हूं ठीक मैंने बोला था वीडियो का एंड देखना क्योंकि इस वीडियो में सारा कुछ में बता देता हूं ठीक है करने के बाद जो एप्लिकेशन मैंने बोला डाउनलोड करने के बाद यह फॉलिंग अन्फॉलोव हो जाएक आप्लिकेशन भी अनिस्टॉल कर दो ठीक है बहुती बढ़िया ट्रीक के मैं आपको बता रहा हूं उन्फॉलो करने की सबसेट ट्रीक आज तक की तो इसी बात पर मत भूला आज के लिए इतना ही और हाँ इंस्टाग्रम पर फॉलो कर लो क्यूंकि उद्र लेटेस्ट अप्डेट में डालता रहता हूं ठीक है तो अज के लिए इतना ही जैंद वंदे मातर हूं